आपका फिर से एक वर स्वागत है मैं आतवाले बाबा यूटूब चैनल पे आज मैं आपके लिए लाया हूं आरस रगवाल नंबर सिस्टम एक साइज 1B का सॉलिशन क्लास 9 के बुक का तो चलिए सुरुवात करते हैं फर्स्ट कोश्चन से तो पहला कोश्चन आपका कर रहा है कि बिना डिवीजन करिये हुए बताओ कि इन पांचों में से कौन सा रैशनल नंबर जो है उसका डेसिमल टर्मिनेटिंग होगा कापको पता है हम पहले ही बता चुका हूं इससे पिछले वाले लेक्चर में कि कोई भी रैशनल नंबर टर्मिनेटिंग तब होगा जब उसका को हम लोग प्राइम फेक्टराइजेशन करें और वो तू और फाइप ही आए या सिर्फ तू आए या फाइप या दोनों आए तू और फाइप अगर यदि उसका लाबा कुछ भी आ गया तो टर्मिनेटिंग नहीं होता है सिंपल सा कोश्चन है तो चलिए शुरुआत करत है कि इसका मतला हम लिख सकते हैं कि एटी इसका मतला हम लिख सकते हैं 2 का power 3 और 5 1 बार है तो इसलिए 5 का power 1 जितना बार हो उतना ही power होता है समझारा है बात ध्यान दो अब हम लोग लिखेंगे इसलिए 80 has no prime factor other than 2 and 5 80 के पास जो भी prime factor है या तो 2 है या तो क्या है मेरा या तो 2 है यहां देख सकते हो ओके या तो 2 है या मेरा क्या है 5 और जब भी 2 और 5 prime factorization करने पर 2 और 5 ही आए तो हम लोग उसको बोलते हैं वो terminating rational number है मतलब terminating decimal है so 13 by 80 is a terminating decimal तो चलिए आगे चलते second question इसी का solve करते है same to same बनाना है क्या लिख देना है denominator of 7 by 24 24 is 24 ओके अब देखो क्या लिखेंगे prime factorization of 24 24 का prime factorization easy से कर सकते हो क्या से कर सकते हो तो मैं आभी आपको बता दे रहा हूं ध्यान दो आप क्या करोगे copy side में लिख लोगे 24 ठीक 24 लिखने के बाद क्या करोगे आप देखोगे किसके table में आ रहा है तो देखोगे 2 का table में 24 आपका 12 times में आ जाता है ठीक उसी तरह फिर 2 का table में लगाओगे तो 6 times में आ जाएगा फिर 2 का table में लगाओगे तो 3 times में आ जाएगा तो यही आपका क्या हो जाएगा prime factorization आप खुद से कर लोगे मैं इसलिए नहीं किया कि video lecture लंबा नहीं हो जाए तेकिन मैं आपको फिर भी समझा दिया जब करोगे तो आ जाएगा आपको 2 into 2 into 2 into 3 यही मैं लिखा तो अब लिख सेट है 24 is called 2 का power 3 है ना 2 का power 3 and 3 का power 1 ओके जान दो क्योंकि 2-3 बार है इस prime factorization में 3 एक बार है as prime factor other than 2 and 3 जान लो समझो बात हो इसको 24 as prime factor other than 2 is that 3 connect मतलब कि 24 के पास prime factor है 2 के अलाबा जो कि क्या है 3 है यह बात हम यह सो कर देंगे 2 के अलाबा भी इसके पास prime factor 3 आ रहा है so 7 by 24 is not a terminating decimal इसका मतलब 7 by 24 terminating decimal नहीं है क्योंकि इसके पास 3 prime factor आ गया मैं पहले ही बता जुका हूं कि terminating decimal होने के लिए prime factor या तो 2 होना चाहिए या तो 5 होना चाहिए या 2 और 5 दोनों हो सकता है लेकिन उसके लाबा कुछ भी नहीं चलेगा यहाँ पे 3 आ गया तो नहीं होगा तो लिखेंगे 7 by 24 is not a terminating decimal तो चलिए आगे चलते हैं 5 by 12 है तो फिर लिखेंगे denominator of 5 by 12 is 12 prime factorization of 12 is equal to 2 into 2 into 3 2 to 4 into 3 12 अब 2 2 बार है तो लिख देंगे 2 का power 2 क्योंकि 2 दो बार है and 3 1 बार है तो लिख देंगे 3 का power 1 2L is equal to 2 का power 2 and 3 का power 1 इसलिए 2L has prime factor 3 other than 2 मतलब 2L के पास prime factor है 3 जो की 2 के अलाबा है और 5 के लिए अलाबा है तो आप अच्छा ही रहेगा कि यहाँ पे 5 भी लिख लो ताकि बिल्कूल कोई दिकत ना हो 2 and 5 कर लो 2 and 5 कर लो 2 और 5 के अलाबा prime factorization क्या है 2L में 3 और यह extra आ गया तो यह prime factor यह तो terminating decimal नहीं होगा इसी बात के लिए का 5 by 12 is not a terminating decimal तो यह हो गया solve चलिए आगे चलते 3rd हो गया 4th पे same to same सब मनाना है आप करो वीडियो पहुच करके भी कर सकते हो don't worry यह आपको मैं description में PDF दे दूँगा solution का don't worry about it तो ध्यांदो 31 by 375 है तो लिखेंग denominator of 31 by 375 is 375 नीचे का denominator यह होता है अब लिखेंगे इसका prime factorization को करना होगा तो आप prime factorization करो कितके आएगा तो आएगा prime factorization of 375 is equal to 3 into 5 into 5 into 5 चलो मैं check कर दो तो मेरा prime factorization सही है कि गलत है 55 जा 25, 5 जा 125 125 जा 375 मतलब मेरा बिल्कूल prime factorization सही है अब ध्यांदो यहां 3 एक बार है तो हम लोग लिखेंगे 3 का power 1 5 3 बार है तो 5 का power 3 ओके 375 जो 3 power 1 5 power 3 अब ध्यांदो जो समझने वाली बात है यह है कि आप लिखना होगा 375 as a prime factor 3 375 के पास prime factorization मत किये तो मेरा prime factor क्या जाया है 3 भी आया ठीक जो की other than 2 and 5 है जो की 2 और 5 से अलग है इसका मतलब समझाय होगा तो फटा-फट आगे चलते हैं आगे भी सेम सेम कोश्चन है 625 लिखने इंटर मेंटर 625 is 125 prime factorization of 125 is equal to 5 into 5 into 5 आप कर लोगे अब लिख सकता है लिखने की तरीका है लिख सकता है Q prime number के तर्म में prime के पाबर 125 लिखेंगे 125 has no prime factor other than 5 इसके पास तो prime factor नहीं other than 5 आपको अच्छेस पता है टू हो 5 हो या 2 और 5 हो तो terminating होगा इसका में तो यह भी terminating है 2625 is a terminating decimal तो यह आपका one complete हो गया तो चलिए दूसरा question solve करते हैं दूसरा question क्या है कराये write each of following in decimal form and say what kind of decimal expansion each has कराये कि जो भी question दिया गया है उसको आपको decimal form में लिखना है तो देखते हैं यह आपका ठीक पहला question 5 आपको पहला इसको decimal form में लिखना होगा उसके बाद बताना होगा तो कैसा decimal expansion आया terminating या non-terminating या तो लिखेंगे solution by actual division we have division करने के बाद क्या आया नीचे से division करो उपर को नीचे से divide करो उपर को 8 से divide करो 5 में इसलिए हम लोग decimal देंगे यहां पहले ठीक और यहां एक 0 लगा लेंगे ठीक थाकि सही से division कर पाए क्योंकि 5 divisible है नहीं तो हम लोग इसको 50 मना लेंगे decimal देने के बाद फिर टेवल में 648 आ गया फिर 20 तो बार में 16 फिर 40 540 देखे क्या कि मेरा जो है 0 आ गया मतलब completely 0 आ जाए तो समझ जाना कि मेरा जो rational number है वो terminating decimal है 0 जैसे आया तो यह आप समझ जाना बात अच्छे समझ जाना कि terminating है तो यह लिख देंगे 5 by 8 is equal to 0.0.625 clearly 5 by 8 terminating decimal expansion तो दूसरा question करते है दूसरा question है 7 by 25 को बनाना है 25 to 7 को divide करना divide तो होगा नहीं लिखेंगा पहले पहले लिखना होगा why actual division भी है ठीक statement is very necessary अगर आपको सब्सक्राइब तो आपको लिखना ही होगा 24 to 7 25 to 7 divided करेंगे होगा नहीं फिर decimal देके 0 लिख लेंगे तो 70 हो जाएगा तब मैं divisible कर सकता हूँ division कर सकता हूँ 50 लागा होँगा 20 200 हो जाएगा 0 लगा दोंगा अपने मन से decimal के बाद हम लोग लगा सकते हैं पता ही होना चाहिए सब बेसिक चीज इट टाइम से 200 आ गया फिर इमेंडर 0 आ गया मतलब लिख देंगे 7 by 25 is equal to 0.28 जो आपका आया है और दिख देंगे clearly 7 by 25 is terminating decimal expenses तो आगे चलते हैं आगे आपका 3 by 11 ठीक ओके 3 by 11 अब 30 हो गया 11 से 2 by 22 80 7 by 77 फिर 30 2 by 22 ओके फिर 80 7 by 77 फिर 30 अब एक चीज है जरा समझो इसे ध्यान से देखो यहां पर 30 आया है ना आप देखोगे यहां पर भी 30 है एक question में start किये तब भी 30 आया बार बार मुझे 30 मिलना है और 0.27 एक बार आया दुबाड़ा आया और मैं फिर बनाऊंगा फिर यहां पर 0.27 ही आएगा बताब 0.27 मेरा क्या कर रहा है रिपीट कर रहा है इसी बात को तो मुझे समझाना है आपको 3 by 11 is equal to 0.27 2727 so on so on so on dot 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 so on so on ठीक समझ रहे हो बात को ठ्यांदो तो अब रिपीट क्या कर रहा है मेरा तो रिपीट मेरा 2.7 कर रहा है sorry 2.7 गलत से में गला 0.27 sorry for that 0.27 रिपीट कर रहा है तो हम लोग 0.27 को पर बाहर लगा देंगे जो रिपेर्जेन करेगा कि यह रिपीट कर रहा है रैकिनिंग है ओके ध्यांदो 3.11 जिसका अरिमेंडर one is a 3.85 गलत सी बात हो है नहीं पहले लिखेंगे एक्शेल डीविजन फिर डेसिमल देके 50 कर लेंगे जो से 39 ऐसे फिर 11 अगा नीचे फिर 101010 इट टैंस 104 आ जाएगा फिर 6060 आ जाएगा 4 टाइम से 52 आ जाएगा फिर 8080 हो जाएगा तक टो ठीक है तभी मैं रूक गया अड़ें त्री और एट यह तो तो रिपीट कर रहा है यहां पर भी देखो 38 मिल गया और यहां पर भी 38 मिल गया इसलिए मैं रुका मैं जानता था और डिविजन करूंगा पहला हो तो मैं डिवाइज वह दंबा जाएगा फिर देखूंगा कि वही चीज आ रहा है फिर कोई फैदा नहीं सचा पहली समझ लो थीक फिर 60 होता फॉर बारों 52 लगाता वही चीज आता न है न तो क्या करेंगे हमसमझ गए क्या समझ गए क्या समझ गए कि 0.384615 तक थीक है लेकिन उसके बाद यह है वह Repeat हो रहा है कि रिपीट हो रहा है किसे पता लगा कि यहां पे देखा 50 था ठिक मुझे यही चीज दुबाड़ा मिल गया यहां पर एक तरह समझो, question फिर बन गया, फिर वही चीज़ करूंगा, फिर वही आएगा, ठीक न, यहां पर 5 by 13 क्या हो गया, तो लिखेंगे 0.38461538, लेकिन आप बहुत हो चाहिए यहां ही तक छोड़ देते हैं, अगर ऐसे लिखोगे न, तो CBSC exam check जो करेगा आपका, वो समझेगा कि यह repeating नहीं है, यह terminating है, लेकिन आपको यहां पर dot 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 लगाना होगा, यह इसलिए, यह जो बताएगा कि अभी मेरा division चली रहा है, अभी मैं थोड़ा सा ही किया हूँ, और यह चलते रहेगा, रैक्रिंग है, इस बात को सो करने के लिए हम लोग dot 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 लगाते हैं, अब ध्यान ना लां लोग enaking कितना कर रहा है, सब तो रैक्रिंग कर रहा हूँ, ध्यान कितना रेक्रिंग कर रहा है, ध्यान दो, 3846153, मैं इसको इरह कररा हूँ, आपके लिए, ध्यान दो, अच्छे समझो, है कि 0.384615 यहां तक तक तो एह कि रिपीट नहीं किया फिर रिपीट किया मतलब यही है यहीं किडि रिपीट कर रहा है तो ऐसी इसले ट्रिधि कॉप पर लगेगा इसल Спасибо बाहर दिया हूं इसका हमते ही रिपीट कर रहा है आगे चलते हैं लिग देंगे तो चलिए आगे बनाते हैं फटाफट एलेवन बाए ट्विटीफोर है ट्विटीफोर से लेवन करना है नहीं लगेगा डेसिंबल देंगे लगा होगे कि यहां पे कुछ और नहीं बार-बार क्या आएगा जितना बार करूंगा उतना बार मुझे चलते जाएगा यह कभी खत्म नहीं होगा यह चलते रहेगा मेरा से लाइस का यह न तो क्या करेंगे तो हम लोग लीख देंगे 11 by 24 इसको 0.45 कर रहा है तो 15 8 default को तो तो 3333 आते रहेगा मतल tässä मेरा रिपीड करें अभार से फ्रिक उपर दोंगा ठिक औरूर मेनदर जिरो नाया इसको नं तर्मिनेटिंग इसमें दोनों होता में इस केस में तो दोनों होता है रिमेंडर भी जिरो नहीं आ है तो यह नन टर्मिनेटिंग एंड रैकेडिंग करते हैं जान दो आगे कोश्चन 261 by 400 फटाफट करना है जैसे मन देखे 2610 बनाना है तो नीचे डेसिंबल में जीरो आ गया जब जीरो आ आल आता है तो आप कर लोगे ओके तो चली आगे चलते हैं तो सेम कुश्चन है तो नहीं लगेगा तो डेसिमल देंगे जीरो बैठा देंगे फिर अंदर छोटा है तो यह चोटा-छोटा चीज आप मल्टिप्लाइब करके खुद से कर सकते हूं इसके लिए में और लेडिया फिर फिर इस लगाए तो यह आजाएगा फिर नाइन बार में लगाए 5665 आएगा फिर इस वार में 3750 आजाएगा और आप यहां देख सकते हो कि आपका क्या आ जीरो आ रहा है बिलकुल सब्स्ट्राइक किये तो आपको क्या आ आ गया 0 मतलब यह 0 आ गया मतलब बनाते हैं इसको आप मिक्स में दिया है तो आप इसको इंप्रॉपर्म कर लो तो तो फॉस्ट फॉस्ट प्लस 29 आजाएगा 29 वाट टुए लागए है अब लिखनेंगा एक्च्वल डिविजन भी है तो टैमस लगेगा इस बार डेसिमल लगाएंगे तब 0 लगा लेंगे देसिमल लगाना ही रहता है आप अपने मन से ले सकते हैं फिर फो टैमस फॉट्येट ट्वेट वजाएगा एट ट्वेट फिर एट्व जाएगा शिक्स क्या सिखें कि मतलब मैं 6 और 6 जो है वह बार-बार आते रहेगा और इसको कितना भी कर दो आते रहेगा मतलब यह रिपीट कर रहा और नीचे एक और चीज़ चीद के कि नीचे रहा रिमेंडर 0 नहीं है यह बी सीख लिए मतलब नहीं है तो यह क्या है नं टर्मिनेट पहल रिपीट हो उसको रेक्रिंग बोलते हैं तो साफ लिए ने टर्मिनेटिंग एंड रेक्रिंग डेसिमल एक्सपैंसर समझ आई रहा होगा तो चलिए आगे चलते हैं फटा-फट तो यह बहुत important question है, question 3 है, why mistake 1 लिग रहा हो यह मैं 3 कर चुगा हूं, और बहुत ही को विजिट करके देख सकते हो लेकिन मैं आप से बिंति करता हूं कि एक्जाम उस्ट्रीक का यूज ना करें आपको नमबर भी 0 मिलने वाला है अगर उस्ट्रीक का यूज करके बनाते हो तो इसलिए मैं आपके लिए लग से वीडियो बनाया जिसमें यहां पर मैं सॉल्जू लगा है पर और घो करना क्या है पहले जो कोश्चिन उसको एक्स माख लेना तो लेट अग्स देख सेटा होता है बच्छों रिपीट करना अगर मैं इसको हटा दू इसका मतलब तू दू भार बार रिपीट कर रहा है इसी बात को दिखा देंगे एक्स इसको आप लिखते बैठके dot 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 कर देना एक दो बार स्वार लिखпервых करने दो दो थीन बार लिखके ज्यादा ज्यादा dot dot करने चार मिन लिखो कर चलेगा लकिन यदिQ Gतना ज्यादा लिखिए आपको इस दिकत होगा लिखने में पर उसको को लेना जिन let नहीं कितना बार आप लिख रहे हो अब सम्झेंगे जो तीन बार लिख लिए चार बार भी लिख लिख लिए चलेगा अब लिखेंगे क्योंकि एक ही डेसिमल रिपीट कर रहा है और वह डेसिमल को है तो रिपीट क्या कर रहा है जो यह है यहीं रिपीट कर रहा है तो एक हुआ तो एक होगा तो 10 से मिल्टिप्लाय करेंगे कि यह था यह दो वह है तो एक हुआ ऑपका कुछ ऐसा बन जाएगा ध्यान स्माझे वाले बात है कि दूसरा काम क्या करना है कि यह one है उससे आपको फर्स रिक्वेशन को सब्स्टैक कर लेना है ठीक सब्स्टैक कर लोगे तू में से वन को कैसे करोगे देखो 10x में X गया तो 9x हो गया ठीक 2.2222 है डेसिमल के पाद इसके पास भी 222 है और इसके पास भी 2.9 आएगा लेकिन आप मैं इसको कर रहा हूं आपको चीज समझाना है अब बहुत सब्सक्राइब यह सुचते हैं देखो सर दीखे एक सब्सक्राइब 2.2222 चार बार ठीक अगर मैं एक टैंस से मिल्टिप्लाइ करता हूं तो एक टू तो बहार आ जाएगा तो मैं डेसिमल के पाद तीनी टू बचेगा है न लेकिन यहां पर सर फिर डेसिमल के पाद चार टू लिख देए ऐसा क्यूं बहुत ब़ला कुशन है समझने के लिए अगर आपका देखो एक्चुली मैं आप इसको स्किप भी कर देते हैं तो कोई फर्क ने पड़ता लेकिन अगर आप समझ जाते हो तो आपके लिए बहुत ही अच्छा है तो यहां पर मैं एक एक्स्टा टू क्यूं लिखा बच्चो समझने वाली बानते हैं पहला बात तो देखो कि दोनों जो है और रिपीट कर रहा है कभी खत्म नहीं होगा अगर हमको सबस्टैक करना है तो डेसिमल के बाद हमको एक जैसा लाना होगा जैसे कि इसके पास अगर मैं चलूं इसके पास डेसिमल के बाद चार है कितना है चार डीजिट है डेसिमल के बाद चार डी लिए अब बोलो क्या ऐसा हम भी कर सकते हैं अपने मंसे तू लिख सकते हैं बिलकुल अगर कोई भी संख्या कोई भी नमर रिपीट करते रहे न तो आप अपने जरुवत के अनुसार कितना भी लिख सकते हो मैं जान मुझके लिखा कि ताकि सब्सेक्ट हो जाए उम्मीद करता हूं समझाय हो चलिए अगला कोशन के चलते हैं आपका जो अगला कोशन है वह 0.53 कोपर बार इस बार दो डिजिट है कोई तिकत नहीं हर बार वही स्टेप है सेम टू सेम लिखेंगे लेट एक्सिस कर तो 0 सब्सक्राइब करेंगे तो आपके लिए अच्छा है तो 0.5353 लिख दिए बहुत अच्छा इसको एक्वेशन वनमाल लेने ज्यान दो लिख देंगे सब्सक्राइब करोगे तो आपको पता है जो हंडे से मल्टिप्लाइब करेंगे टूजी रो हता है तो दो बार डेसिमल आ जाएगा यहां पर ऑके समझे बात को ना तो 53 बाहर निकलाएगा और 53 ही बचेगा तो यह 53 बचा अब लोग यह 53 क्यों मैं लाया तो देखो उपर सब्सक्राइब करने के लिए बराबर बराबर करने के लिए और यह तो हम लोग करी सकते हैं कि 53 मेरा क्या कर रहा है रिपीट कर रहा है समझ रहे बात को मैं समझा चुका हूं चलिए आगे देखो उन्हें लोग अब क्या करने लेने का अब हंडेट एक्स में से एक्स को सब्सक्राइक करने का तो 99 एक्स आ जाएगा आप देखो 5353 डेसिमल के इसके पास भी है इसके पास भी तो डेसिमल त अगे बर जाएगा और यहां पता है अगर हम अंडेट से मल्टिप्लाइगे तो यह डेसिमल जो है दो आगे बर जाएगा और 293 जो है यह बाहर आ जाएगा वैसा ही में सेम तो मेरा नीचे भी क्या लाना होगा चाहड़ ताकि मेरा डेसिमल कैंसील हो जाए तो इरेज कर रहा हूं समझ गहीं बात को ठ्यांदो अब लोग क्या करेंगे इसको में से सब्ट्राक करेंगे तो 99 एक्स हो जाएगा इस साइट सब्स्ट्राक करोगे देखो कि नाइन थी नाइन थी दोनों पास है नाइन थी तो कैंसील हो जागा डेसिमल के बाद सब तो यह तो पर खाली बच जाएगा 293 में टू गया 291 बच गया एक्स निकालोगे 99 उधर चला गया 291 बाइगा लेकिन समझने वाली बात क्या है कि यहां पर यह थी का टेबल में दोनों आ रहा है मत्ति इसका फैक्टर है तो दोनों को पर नीचे 3 से डिवाइट कर देंगे काट देंगे सिंपलिफाय कर देंगे तो 97 बाद में चली में आपके बुक में अंसर दिया रहेगा तो आपको गन्फ्यूज नहीं करने का अगर आप इतना पर भी छोड़ोगे आपका अंसर सही है लेकिन हाँ टीचर पर डिपेंड करता हूँ आपको मार्क्स खाटेंगे या नहीं खाटेंगे एक छोटा साइस टेप के लिए चली आगे चलते हैं फोर्ट नमर कोश्चन की और सेम तुब सेम कोश्चन है वह दूर्टेशंगे रिपीट कर रहा है लिखेंगे लिए आक्सप्र डूट पार एक्ट पो एक्ट पॉट इस नहीं कर रहा है तो यह लिख लेने का फिर आपको डिल्ट नहीं पर डिपार एक कर रहा है और मैं यहां जान कुछ के दो अलग से लिख लिया हूँ क्योंकि मेरा यहां पर जायर सी बात है जब मैं इसको 100 से मुल्टिप्लाइ किया था तो यह आ गया तो यहां पर पॉइंट आ गया है ना चाहिए था और और मेरा एक्चुलिंग बचा भी था लेकिन एक फोरेट एक फोरेट हम अपने मन से लिखें ताकि इसके पास चार है डेसिंबल के बाद और मेरे पास भी चार होगा तब ही तो मैं सब्स्ट्राइक कर पाऊंगा ठीक समझ रहे है बात को यहां पर भी सोवान सोवान यह नहीं अब यह वाला क्या है यह वाला का टू है इसमें से इसको सब्स्ट्राइक कर देने का हमाज रहे हो ना हंडेट एक्स गया 99 एक्स हो गया इस इक्वल टू कि 1848.48 हो गया इसमें से उपर को सब्स्ट्राइक कर देंगे 830 आ जाएगा अभी 99 को स्टाइड बेज देंगे तो आपका अंसर यह आ गया है तो चलिए आगे चलते हैं नेक्स कोशन की और फाइप नमबर ठीक ना कुछ खास नहीं है 0.235 को पर बार लगा हुआ है मतले रैक्रिंग हो के तो हम लोग लिखेंगे लेट एक्स कर तो 0.235 और यह रिपीट कर रहा है तो इसमें बस यह एक अल करें तो यहां लिख देंगे 0.235 235 दो ही बार दिखने हैं फिर सो आं सो आं सो आं जो कि बताएगा डॉट डॉट कि यह भी खत्म नहीं हुआ भाई यह टर्मिनेटिंग नहीं है यहीं बताता है यह डॉट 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 बाबू इसलिए इसको भूले तो नमबर थोड़ा कटने का चांस बन जाएगा स्मझे बात को सिंस थी डेसिमल प्लेस इस रिप्टिंग सो भी मल्टिप्लाइब बोज साइड ऑफ एक्वेशन बाइट अब ध्यान दो उपर हंडेड नीचे हंडड एक्स को हंडेट से मल्टिप्लाइब करोगे स्वाई फॉट इन आगे चला गया और 235 डेसिमल के बाहर आगे तो बचेगा 235 इसे जखो 235 को डेसिमल के बाहर लाया आया ना लेकिन 235 बचा अब समझने वाली बात क्या है कि यहां पर एक ही 235 बचा जो कि मैं लेड़ी लिग चुका हूं तो एक्स्टा में 235 कहा है बार बार दोस्तों बोलना देखो उपर मिर पास डेसिमल के बाद कितना है मैं डेस करके बता रहा हूं उपर अगर मैं देखूं तो डेसिमल के बाद 123456 डिजित है लेकिन नीचे मेरा अगर मैं 235 पर नहीं लिखता हूं तो सब्सक्राइक करने काफी दिक्कत आ जाते हैं तो इसलिए हम लोग 235 लिख लग से ताके 66 उपर हो सकते है और लिखना बहुत ही असान है आप खुझ से लिख सकते हैं कि आपके पा सब्सक्राइब करने का दो बार इसको लिख देने का एक्सिस कर दो पाइंट 003232 लिख दिया रिपीट है समझो बात को लिखेंगे सब्सक्राइब बात को समझो अब देखो अब समझने वाली बात यहां है कि यहां पर अगर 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 यहां पाजाएगा तो मेरा आणसर क्या आएगा 3422 चलो देखते हैं क्या यह लिखा मैं 3222 यहां तक तुम्हें लिख लिया समझे बात को खो अब समझ में आने वाले तो यह नहीं यही बात मैं समझाने चाहरा हूं ध्यान से सुचो ध्यान से सुचो जिरो पॉइंट के बाद एक दो तीन चार पांच छे दीजित है अगर यहां यह थी टू नहीं लिखता जो मैं डार कलर से लिखा हूँ तो यहां चारी बजता और सबस्ट्राइक करते बहुत ही दिखाता आता क्योंकि इसके बाद तो रिप सब्सक्राइक कर सकते हैं कॉपी सभी कर सकते हैं लिकिन मैं मन में करना सिखा रहा हूँ इसके भी पास चार ठीटू है यह सब तो कैंसिल हो जाएगा एक जैसा कैंसिल समझे बात को अब यह जो 32 बचा यह उसमें से 0 जायेगा तो 32 आ जाएगा तो अंसर आपका क्या लोगतीम आई अब देखो पॉइंट में है डेसिमल form मैं अभी तक में काम क्या हैं देसिमल फॉर्म को हटाना डेसिमल हटाते हो पता है ना जितना हटेगा उतना 0 ningún catch app कि यह जुच है दो आपन। नीचे किसका सब्सक्राइब करने समझ आएगा इसका मैं गारेंटी लेता हूं आपको आगे चलते हैं यह सब्सक्राइब बना लेते हैं आपको आपको पता है यह डेसिमल आगे आजाएगा दो बार 132 बाहर आजाएगा और बच जाएगा 323 यहीं बचेगा से देख लो 132 बाहर आ गया ध्यान तो अच्छे समझा रहा हूं अब बुलोगो यह वाला जो 323 यह किम लिखें तो मैं देखा क्या कि मैरा 23 रिपीट कर रहा है न और मुझे दोनों पहला एक विश्चन जो है उसमें गौर से देखाता हूं अच्या इस देखो एड़ेज करने के बाद बताता हूं ठीक ध्यां एंदू तो यह सब्सक्राइक कर लोगे 323 है 32 323 है सब 0 हो जाएगा वन गया 131 हो जाएगा यह आपका अंसर है तो आगे चलते हैं आगे में 15 कर रहा है तो यहाँ आप आप साब देख सकते हो त्नी डेसिमल प्लेश रिपीट कर रहा है 178 ठीक बार लगा इसलिए उसको पर लिखेंगे लिए एक्सेश कर तो 0.13178 ठीक इसी को फिर लिखेंगे एक्सेश को 0.3178 दो बार लिखने का फिर डॉट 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 मतला प्लेश करोगे तो पॉइंट आपका यहां पर आ जाएगा 317 बाहर आ जाएगा थे यहां बाहर आ गया 0.8178 पॉइंट एट वण देखो यहां पर जितना में अंडरलाइन कर रहा उसको गौर से देखो 8178 बच जाएगा जब यह डेसिमल यहां पर आ जाएगा यह डेसिम आने वाला हूं कि यहां पर मेरा तीन और चार साथ डिजित था लेकिन यहां पर चारी है तो 178 तो मेरे पास लिखना फिरी है क्योंकि यह रिपीट कर रहा है इसलिए मैं लिख डाला ओके फिर डॉट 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 कर लोगे असानी से अब आपको करना क्या है यह एक्वेशन हुआ है उसको टू से सब्स्ट्रैक करने का तो 1000 में एक्स गया 999 एक्स और 317.8178178 को सब्स्ट्रैक करेंगी इसमें तो 1000 में एक्स गया 99 तो हो गया इसके बाद मैं देख रहाओ यहां से पहला तो नहीं मिला नहीं मिल गया यहां पर 178178 मतलब यह मिल रहा है यह attends कर दिया यहां पर एट है यहां पर थ्री यह होगा इंट में थ्री जागत क्या होगा फाइफ यहां फाइप लिए जीरो लिख दिया जीरो लिखे वह दा लिखो बात तो ब्राबड़ी है अब लेगो थेने 17 में गया थे निए 17 ही हो जाएगा जीलो अब भी दो तो कोई दिकत ने लिख भी दो कोई दिकत ने कर फ्यूज ने होने का यह आपका अंसर आगया चलते हैं नाइन नमर कोईशन बहुत तीजिए तो यहीं करना है एकसे इसको दो बार निकलेने का 3535 दोट दोट equation 1 ठीक सिंच टूटेसिमल प्लेस इस रिपीटिटिंग सो बी मल्टिप्लाइए इक्वेशन 1 बाइए 100 कर दिया है एकसे मल्टिप्लाइए करोगे थे 100 अब इसको मल्टिप्लाइए करोगे 100 से आपको साब पता है क्या होने वाला है यह देसिमल आगे जाएगा यहां पर तो और 3212 बाहर निकलके यहां आ जाएगा देखलो और डेसिमल के बार 3535 बचेगा यहां पर 3535 लिक लिया अब देखो यह 35 एकस्टा इसलिए लिखा क्योंकि मुझे उपर में कितना है छे नीचे भी छे लाना होगा रिपीटिंग में हमेशा बड़ाबर बड़ लिखतो है निक बहुत बच्चे तो कंफ्यूज है नहीं करते हैं उसको जोज मिलता हो लिखते जाते हैं यह गलत है आपको कंफ्यूज होना है अब 100x में एकस गया 99x हो जाएगा और 3212.3535 इसके पास है लेकिन इसके पास उन में 12 है तब जाके 3535 है तो आपको करना क्या है करना क्या है समझे ने बात को 3535 पीछे का चाड़ गूरा दो तो यह 35 में 12 गया तो 23 आगी और 3212 में 32 गया तो 3180 आ गया एकस 99x आ गया 99 उदर चल जाएगा ठिक और यहां से वीडियो पाउच करो और समझो फिर भी दिक्कत आया को मेंट करो अगर समझ आ रहा है तो लाइक करते चलो लाइक करना है इतना मैंनस से मैं आपके लिए पूरा समझी सकते होगी आपको डिक्कत लग रहा होगा लेकिन मैं आपके लिए बनाया हूं तो चलिए आगे चलते हैं लास्ट कोशन 0.407 का लास्ट कोशन है लेक्चर का लास्ट कोशन नहीं है तो एक ही है तो तीन बार लिख लो अच्छा है तो आपको पते हैं देखोगे उपर भी 7777 है नीचे भी 7777 इक्वेशन टुगाया है आपको पता है 77 कटे गाई इसलिए कोई फायदा नहीं लिख लो कोई दिकत नहीं ठ्याल दो तो 10x में एक्स गया 9x हो जाएगा एक अब ध्यान दो 4.077 इसमें लेकिन पॉइंट के बाद 07 इसके पास है लेकिन इसमें क्याल पॉइंट के बाद 410 फिर जाके 3 वह 7 मेरे पास भी तो 37 है तो एक काम करते जितना कैंसिल हो पाय उतना उडाते हैं यह तीन कैंसिल और यह तीन कैंसल ना झालो ऑब 07 है और 0.4 थी है तो आप अब तो पता ह यहां प्लिक लेने का 4.07 जो कैंसील हो गया वो गया 4.07 के सब्स्ट्रैक कर लोगे कितना 0.40 यहां पर 0.40 कर लोगे न सब्स्ट्रैक करने ताता ही होगा सिम्पल सा जल्दी करके बताओ कमेंट वापस में क्या होगा कर दिये और यहां पर कर लोगे तो आप करोगे ता आएगा क्या क्या एगा 3.67 आ जाएगा और आप करना क्या है 9 को इधर इधर वेजरेना है 3.67 by 9 डो डेसिंबल नीचे दो जीरो उम्मित करता हूं समझ जरूर आया होगा चलिए फोर्थ नमर कोशिशन इजी है इसको आप फ्रेक्शन में लिखना है अभी क्या है अभी तो फ्रेक्शन है नहीं डेसिंबल कैसा डेसिंबल है नं टर्मिनेटिंग मतलब इसका डेजा रिमेंटर जीरो नहीं आने वाला और रिपीट कर रहा है तो क्या करना है दो कोश्टन एक तो 2.36 एक 0.23 तो देखो इ 8 x is equal to 2.3 उपरबार and y is equal to 0.23 को परबार 4 x is equal to 2.36 को उपरबार टिक पहले x का solve कर लेते है वी है पहले x को माल लिए और वी है हम लोग क्या करनेगे अभी तों तो करके आई है इतना साथ 10-10 कोश्टन बनाया अब तो दिकर नहीं होना चाहिए x is equal to 2.36 36 दो बार लिख लेने का दो डीजिट है तो कि लिए टुडेसमेल प्लेस इज रिप्टिंग सो भी मुल्टिप्लाइब बोज साइड बाए 100 अंडे एक्स हो गया दो डेसिमल है तो डेसिमल आ गया 236 आ गया तो नीचे 236 आ गया 0.3636 मैं इतना स्पीड इसलिए बत में टू गया 234 आ गया तो मन में भी कर सकते हो तो एक्स में एक्स गया 99 एक्स हो गया तो एक्स 99 कुदर लेका और नीचे में तो 234 बार लिख देने का क्लेरी तो डेसिमल प्लेस इस रिप्टिंग सो भी मुल्टिप्लाइब बोज साइड बाए 100 अंडेट से करो गित हंडे तो डेसिमल आ जाएगा 23.23 आ जाएगा और अपने मंसे 23 में लिखूंगा क्योंकि मुझे भी चार लाना उपर भी चार है तो 23 23 कैंसिल हो गया सब और 23 में 0 गया 23 आ जाएगा इसलिए इतना मैं आपके लिए स्क्रीन पर नहीं कर सकता है इसलिए कॉपी में बना के लाता हूं फिर उमीद करता हूं मुझे मेरा पहला प्रियोरिटी आपको समझाना है समझा ही डा होगा इसलिए मैं बार बार लिखने रहा हूं ताकि आपको से एक्जाम में फूल ओट फूल मार्क्स आपाए और आप अच्छे स्कूर कर पाऊं ओके तो एक्जाम फूल प्लेस तो हंडे से मल्टिप्लाइ करना है और यहां पर करोगे डेसिमल आ जाएगा अब देखो यहां चार है यहां भी चार है दो में एक्स टा लिखा क्यों पताई होगा इतना वार बता चुका हूं ताकि एकको लिकोल हो जाए जाए चार तो आएक वेल्यों निकालने का लिखेंगे लिखेंगे यहां चेल इसको एक्वेशन थी मालना है यह वाइंट्यू तो मालते थे लेकिन अब थी फॉर इसले मालने कि दो दो सब्सक्राइब कर रहा था तो यह डेसिमल दो आगया आगया तो 27 बाहर आगया 27 बच गया और एक बार अपने मन से लिखेंगे ना क्यूंकि चार चार बढ़ाबर हो जाए इसको फोर माल लो अब क्या करो नीचे वाला में समेशा उपर अला घटाना रहता यह बात आपको अब पता चली गया हो अच्छे से तो यह यह लीड़ आ यहां पर यह का वेल्यू आ गया और आप देखोगे अगर आपको समझ आया तो आप यही बोलते हूं थेंगी फर बाचिंग सब्सक्राइब और फ्रेंड इन क्लास में आपको सब्सक्राइब आपको सब्सक्राइब आपको पता है हम पहले ही बता चुका हूं इससे पिछले वाले लेक्चर में कि कोई भी टर्मिनेटिंग तब होगा जब उसका डेनोमिनेटर को हम लोग प्राइम फेक्टराइजेशन करें और वह तू और फाइप ही आए या सिर्फ तू आए या फाइप या दोनों आए तू और फाइप यदि उसका अलाबा कुछ भी आ गया तो टर्मिनेटिंग नहीं होता है सिंपल सा कोश्चन है तो चलिए शुरुआत करते हैं हम लिखेंगे डियर्मिनेटर ऑफ थर्टीन बाइटी जेटी अब हमको करना क्या है एटी का प्राइम फेक्टराइजेशन कर लेना है तो आप आटी का प्राइम फेक्टराइशन करोंगे क्या जाएगा ट्विंटि टूएटु टूइंटु टूइंटु दूइटू और यहां प्राइम क्राइजेशन कराएगे pearटी का नहीं memang DevOps औहलेंगे का तो तो देखा कि मेरा तो 2 है वो तीन बार रिपीट किया है 1,2,3 इसका मतलब हम लिख सकते हैं 2 का पावर 3 और 5 1 बार है तो इसलिए 5 का पावर 1 जितना बार हो उतना ही पावर होता है समझारा बात ध्यान दो अब हम लोग लिखेंगे इसलिए 80 के पास जो भी प्राइम फेक्टर है या तो 2 है या तो क्या है मेरा यहां देख सकते हूं यहां तो 2 है यहां मेरा क्या है 5 और जब भी 2 और 5 प्राइम फेक्टराइजिशन करने पर 2 और 5 ही आए तो हम लोग उसको बोलते हैं वो टर्मिनेटिंग रेशनल लंबर है मतलब तर्मिनेटिंग डेसिमल है क्या लिख देना है यहां लिखने के बाद क्या करोगे आप देखो किसके टेवल में आ रहा है तो देखो कि ट्यू का टेवल में 24 आपका 12 टेबल में लगाओगे तो 6 टेबल में लगाओगे तो 3 टेइमस में आजाएगा तो यही आपका क्या हो जाएगा प्राइम फैक्ट राइशन आप कुछ से कर लोगे मैं इसलिए नहीं किया कि वीडियो लेक्टर लंबा नहीं हो जाए लेकिन मैं आपको फिर भी समझ जान दो क्योंकि 2-3 बार है इस फ्राइम फैक्टराइजेशन में तीन एक बार है तो 24 वैस प्राइम फैक्टर अटेज जो की क्या है चिरी है यह बात हम जो कर देंगे तुके अलाबा भी इसके पास प्राइम फैक्टर थिरी आ रहा है so 7 by 24 is not a terminating decimal इसका मतलब 7 by 24 terminating decimal नहीं है क्योंकि इसके पास 3 prime factor आ गया है मैं पहले ही बता चुका हूँ कि terminating decimal होने के लिए prime factor या तो 2 होना चाहिए या तो 5 होना चाहिए या 2 और 5 दोनों हो सकता है लेकिन उसके लापा कुछ भी नहीं चलेगा यहां पर 3 आ गया तो नहीं होगा so लिखेंगे 7 by 24 is not a terminating decimal तो चले आगे चलते हैं सेम टू सेम बनाना है 5 by 12 है तो फिर लिखेंगे denominator of 5 by 12 is 12 prime factorization of 12 is equal to 2 into 2 into 3 2 to the 4 into 3 12 सही है मेरा parameterization अब 2 2 बार है तो लिख देंगे 2 का पावर 2 क्योंकि दो दो बार है 3 other than 2 मतलब 12 के पास prime factor है 3 जो की 2 के अलाबा है और 5 के लिभी अलाबा है तो आप अच्छा ही रहेगा कि यहां पर 5 भी लिख लो ताकि बिल्कुल कोई दिक्कत ना हो 2 and 5 कर लो 2 and 5 कर लो कि 2 और 5 के अलाबा prime factorization क्या है 12 में 3 और यह extra आ गया तो यह prime factor यह तो terminating decimal नहीं होगा इसी बात को लिएका 5 by 12 is not a terminating decimal तो यह हो गया solve चले आगे चलते है 3rd हो गया 4th पे same to same सब बनाना है आप करो वीडियो पहुच करके भी कर सकते हो यह आपको मैं description में PDF दे दूँगा solution का तो ध्यान दो 31 by 375 है तो लिखेंग denominator of 31 by 375 is 375 नीचे का denominator यह होता है अब लिखेंगे इसका prime factorization को करना होगा तो आप prime factorization करो कितके आएगा तो आएगा prime factorization of 375 is equal to 3 into 5 into 5 into 5 चलो मैं check कर दो तो prime factorization सही है कि गलत है 525 जा 125 125 जा 375 मतलब मेरा बिल्कूल prime factorization सही है अब ध्यान दो यहां 3 एक बार है तो हम लोग लिखेंगे 3 का power 1 5 3 बार है तो 5 का power 3 ओके तो 375 जो 3 power 1 5 का power 3 अब ध्यान दो जो समझने वाली बात है यह है कि यहांप लिखना होगा 375 as a prime factor 3 375 के पास prime factorization मत किये तो मेरा prime factor क्या जाया है 3 भी आया ठीक जो की जो की other than 2 and 5 है जो की 2 और 5 से अलग है इसका मतलब 375 is not a terminating decimal समझाया होगा तो फटा फटा आगे चलते हैं आगे भी same to same question section 1 a 25 लिखें in the numerator of section 1 a 25 prime factorization of 1 a 25 is equal to 5 into 5 into 5 आप कर लोगे prime factorization करने आता ही होगा अब लिख सकता है 1 a 25 का जो लिखने की तरीका है लिख सकते है 5 का Q prime number के term में टेक प्राइम के power तो 125 लिखेंगे इसलिए 125 has no prime factor other than 5 इसके पास तो prime factor नहीं other than 5 और आपको इच्छेस पता है 2 हो 5 हो या 2 और 5 हो तो terminating होगा इसका में तो यह भी terminating है 2625 is a terminating decimal तो यह आपका one complete हो गया तो चले दूसरा question solve करते हैं दूसरा कर लेते दूसरा question क्या है write each of following in decimal form and say what kind of decimal expansion each has क्राय कि जो भी question दिया गया है उसको आपको decimal form में लिखना है तो देखते हैं यह आपका ठीक पहला question 5 by आपको पहला इसको decimal form में लिखना होगा उसके बाद बताना होगा कैसा decimal expansion आया terminating यह non-terminating यह रैक्रिंग तो लिखेंगे solution में by actual division we have division करने कबाद क्या है नीचे से division करो उपर को नीचे से divide करो उपर को 5 नहीं होगा इसलिए हम लोग decimal देंगे यहां पर पहले ठीक और यहां एक 0 लगा लेंगे ठीक थाकि सही से division कर पाए क्योंकि 5 divisible है नहीं तो हम लोग इसको 50 मना लेंगे decimal देने के बाद फिर 6 बारन 48 आ गया 20 16 फिर 45 देखे क्या कि कि मेरा जो है 0 आ गया मतलब completely जब 0 आ जाय तो समझ जाना कि मेरा जो rational number है वह terminating decimal है 0 जैसे आया तो यह आप समझ जाना बात अच्छे समझ जाना कि terminating है तो यह लिग देंगे 5 by 8 is equal to 0.0.625 के लिए 5 by 8 has terminating decimal expansion तो दूसरा question करते है 7 by 25 को बनाना है 25 से 7 को डिवाइड करना डिवाइड तो होगा नहीं लिखेंगा पहले पहले तो लिखना होगा y actual division भी है ठीक statement is very necessary अगर आपको सब्सक्राइब फुल मार्स साहिए तो आपको लिखना ही होगा तो 24 से 7 25 से डिवाइड करेंगे होगा नहीं फिर डेसिमल देके अपने जीरो लिख लेंगे तो 70 हो जाएगा तब मैं डिविजिवल कर सकता हूं division कर सकता हूं तो बारे में 50 लाओंगा 20 200 हो जाएगा फिर जीरो लगा लूगा अपने मन से डेसिमल के बाद हम लोग लगा सकते हैं पता ही होना चाहिए सब बेसिक चीज टाइम से 200 आगया फिर इमेंडर जीरो आगया मतलबी टर्मिनेटिंग टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन है तो लिख देंगे 725 इस इकल टो 0.28 जो आपका आया है और दिख देंगे 725 टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन तो आगे चलते हैं आगे आपका 3 by 11 ठीक ओके 3 by 11 ध्यान दो दिखेंगे बाई एक्चुल डिवीजन भी है नीचे सूपर को डिवाइट करना रहता है तो 11 से 3 को डिवाइट करना है तो हो गाई नी डेसिमल देंगे एक जीरो पने मन से लगाएंगे यहां पर बीच में ताकि में डिवीजन हो पाए अब 30 हो गया 11 से 2 बार में 22 87 बार में 22 ओके फिर 87 बार में 77 फिर 30 अब एक चीज है जरा समझो इसे ध्यान से देखो यहां पर 30 आया है ना आप देखोगे यहां पर भी 30 है क्वेश्चन में स्टार्ट के तब भी 30 आया बार बार मुझे 30 मिलना है और 0.27 एक बार आया दुबार आया और मैं फिर बनाओ अब फिर यहां पर 0.27 ही आएगा मतलब 0.27 मेरा क्या कर रहा है रिपीट कर रहा है इसी बात को तो मुझे समझाना है आपको थ्यांदो तो अब रिपीट क्या कर रहा है मेरा तो रिपीट मेरा 2.7 कर रहा है तो हम लोग 0.27 पर बाहर लगा देंगे जो रिपेट करेंगा कि यह रिपीट कर रहा है रेक्रिंग धियांदो दिखेंगे कि लिपा ट्रीवाइवन एज नन टर्मिनेटिंग नन टर्मिनेटिंग जो जिसका डेमेंटर जीरो नहीं आये वो रिपीट कर रहा है इसका डेसिमल एक्स्प्रेक्शन रैक्रिंग है तो चले आगे चलते हैं यह question कुछ लेंजी सा है 5 x 13 है तो 13 से 5 डिवाइड करना है जाएट सी बात होगा है नहीं पहले लिख देंगे y actual division फिर decimal देके 50 कर देंगे 3 x 39 आ जाएगा फिर 11 आ जाएगा नीचे फिर 10 110 8 x 104 आ जाएगा फिर 6 0 60 आ जाएगा 4 x 52 आ जाएगा 6 x 78 आ जाएगा फिर 2 0 20 हो जाएगा तो 1 x 13 आ जाएगा फिर 7 0 70 हो जाएगा फाइब टाइम्स में आ जाएगा 65 फिर 5 0 50 हो जाएगा 3 x 39 फिर 8 बार में 104 आएगा 6 आ जाएगा अब बोलो कि सरा अब आगे आप क्यों नहीं की तो देखो इतना दूर करने की पार मैं कुछ सीख अब क्या सीखा वह मैं बताता हूं धेल दो मैं देखा कि 5 तक तो ठीक है फिर 3 आए फिर 8 आया तभी मैं रुख गया अड़े 3 और 8 यह तो रीपीट कर रहा है यहां पर भी देखो 38 मिल गया और यहां पर 38 मिल गया इसलिए मैं रुका मैं जानता था और डिविजन करूंग फिर देखूंगा कि वही चीज आ रहा है फिर कोई फैदा नहीं इस अच्छा पहली समझ लो ठीक फिर 60 ठीक होता फोर बारें 52 लगाता वही चीज आता है ना है तो क्या करेंगे हम समझ गए क्या समझ गए कि 0.384615 तक तो ठीक है लेकिन उसके बाद यह है वो रिपीट हो रिपीट हो रहा है क्या हो रहा है कैसे मैं पता लगाया समझ बात को मैं कैसे पता लगाया ध्यान दो यहां पे देखा 50 था ठीक मुझे यही चीज दुबारा मिल गया यहां पर एक तरह समझो कोशन फिर बन गया फिर वही चीज़ करूंगा फिर वही आएगा ठीक न यहां पर 5 by 13 क्या हो गया तो लिखेंगे 0.38461538 लेकिन आप बहुत हो चाहिए यहां ही तक छोड़ देते हैं अगर ऐसे लिखोगे न तो cbsc exam check जो करेगा आपका वो समझेगा कि यह रीपीटिंग नहीं है यह टर्मिनेटिंग है लेकिन आपको यहां पर डॉट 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 लगाना होगा यह इसलिए यह जो बताएगा कि अभी मेरा डिवीजन चली रहा है अभी मैं थोड़ा सा ही किया हूं और यह चलते रहेगा रैक्रिं लो अच्छे समझों कि यहां कि 0.384615 यहां तक तो रिपीट नहीं किया फिर रिपीट किया मतलब रैक्रिंग यहीं है सिर्फ यहीं रिपीट कर रहा है तो बार किसको पर लगेगा तो सिर्फ इसी कुप पर लगेगा इसलिए मैं 384615 कुप पर ही बार दिया हूं इसकानों कर रहा है आगे चलते हैं तो चलिए आगे बनाते हैं फटाफट 115 24 24 11 करना है नहीं लगेगा डेसिंबल दे के वाने टाइन कर देंगे 4.96 फिर वह 14 0 हो जाएगा तो 145 बार में 120 फिर 200 एट बार में 192 फिर 80 फिर लगा होगे 3 x 72 फिर 80 ले फिर वहीं हो रहा फिर 80 फिर 72 फ मतलब कि यहीं चलते रहेगा तो मैं क्या देख रहा हूं यहां पर कुछ और नहीं बार-बार अगर मैं करूंगा यहां पर मुझे बार-बार क्या आएगा 3 आएगा जितना बार करूंगा उतना बार मुझे 3 आते जाएगा यह कभी खत्म नहीं होगा यह चलते रहेगा मेर 3 upon दोंगा जो repeat करें ध्यान तो जो repeat करें उसको तरे करता है पहला बाद समय नों जिलो cert इसको नहीं तरमिनेटिंग करते हैं इसमें धोनों होता है इससे केसमें तो दोनों होता है वेंडरी भी 0 नहीं आहे रेपीट भींचेर लुटे मेंडरी 0 नहीं सब्सक्राइब कर लोगे तो चलिए आगे चलते हैं तो सेम कोशन है लगाना है नहीं लगेगा तो डेसिमल देंगे जीरो बठा देंगे क्योंकि अंदर छोटा है तो यह चोटा छोटा चीज आप कर सकते हूं इसके अल्डी आपके लोगों डिवीजन कर चुका हूं तो आप खुश से मल्टिप्ला तो कर सकते हैं वीडियो पाँच करके तो तो में 3,750 आ जाएगा और आप यहां देख सकते हो कि आपका क्या आ रहा है जीरो आ रहा है बिल्कुल इसको सब्स्ट्राइक किये ता आपको क्या आ गया जीरो मतलब यह जीरो आ गया मतलब टर्मिनेटिंग है तो सिंपल लिख देने का 231 by 625 इसको 0.369 और यह टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन है इसी बात को लिखने का समझा ही रहा होगा तो चलिए आगे चलते हैं फटा-फट आगे बनाते हैं इसको आप मिक्स में दिय आप अपने मन से ले सकते हैं फिर 4 x 48 20 हो जाएगा 6 x 72 फिर 80 हो जाएगा 6 x 72 अगर मैं 72 लगाता हूं फिर मेरा 80 80 बचेगा मतलब कि क्या सीखें क्या सीखें क्या सीखें कि मतलब रिपीट करते रहेगा बार-बार आते रहेगा और इसको कितना भी कर लूँ आते ही रहेगा मतलत यह रिपीट कर रहा है और नीचे एक और चीज़ सीखें कि नीचे रहा रा इमेंडर जीरो नहीं है यह भी सीखली है मतलब नहीं है तो यह क्या है नं-terminate पहला देखो इसलिए मैं इसके लिए आप त्रिक लेकाया हूं जिस ट्रिक के माधम से आप सिब 10 को बनाने में आपको 10 मिनट भी नहीं लगेंगे यह बहुत बड़ी फैक्ट है आपके लिए और वैसे मैं यह बताऊंगा बताऊंगा काफी टाइम लग जाएगा तो आप उस ट्रिक को वि आपके लिए अदग से वीडियो गनाया जिसमें यहां पर मैं सॉल्यूशन परवाता हूं इस्टेप बाइस्टेप पहला को सने 0.2 के उपर बार तो करना क्या है पहले जो कोश्चन उसको एक्स माल लेना है तो लेट एक्स इसको 0.2 को पर बार ओके 12 मतलब क्या होता है मतलब 22 22 22 22 बाडवार डिपीट खर रहा है इसी बातको दिखा देंगे एक्सिस कर तो 0.22 22 22 22 इसका मतलब इन्एक आप लिक्टे रहा है ना गालने चैनल किसी होपाइट कर रहा है और पयुक्ають हो सिर्फ बाइंट से बाइंट डिवांंट करेंगे को तो एक होगा तो 10 से मिल्टिपलाइ करेंगे तो अगर में से करेंगे उच्छान में कुछ बन लाइने को तें रिटिपलाई करेंगे साइट इदर अगर हम맛 Yeah होगे अगर अब बात रहा सो जो चरब सेीमल एक आगे आ जाताए और आपका ऐसा बन जाएगा शब्क करते हों यह凭ूड आजाएगा और आपका कुछ ऐसा बन जाएगा से यह वाला जो चाहोो dog जारा बात ध्यान दूब आप समझने वाले बात है कि यह आपका आ गया दूसरा काम क्या करना है कि यह जो सेकेंड एक्वेशन है उससे आपको फॉर्स एक्वेशन को सबस्टैक कर लेना है ठीक सबस्टैक कर लोगे तू में सब वन को कैसे करोगे देखो 10x मैं एक्स गया तो अब तो 0 ही हो जाएगा क्योंकि दोनों के पास सेमी चीज है लेकिन इधर देखे तो 2 में से 0 हो गया 2 ही आएगा तो 9x इसको 2 आएगा और x का value 2 by 9 आएगा लेकिन आप मैं इसको कोई फर्क ने पड़ता लेकिन अगर आप समझ जाते हो तो आपके लिए बहुत ही अच्छा है तो यहां पर मैं एक extra 2 क्यों लिखा बच्चो समझने वाली मानते पहला बात तो देखो कि दोनों जो है और repeat कर रहा है कभी खत्म नहीं होगा अगर हमको सब्स्टैक करना है तो decimal के बाद हमको एक जैसा लाना होगा जैसे कि पास अगर मैं चलूं इसके पास decimal के बाद 4 है कितना है चार डीजित है लेकिन अगर मैं एक टू बगड़ मेरा बाहर चला गया यहां पर तो बचेगा यह सिर्फ टीन टू तो चार दो मेंसे तीन दो सब्स्टैक हो नहीं पाया एक हम अपने मन से टू को लिख लिए अब ब अब उसके लिखा कि ताकि सब्स्टैक्ट हो जाए उम्मीद करता हूं समझाय हो चलिए अगला कोशन के चलते हैं आपका जो अगला कोशन है वह 0.53 को पर बार इस बार डो डिजिट है कोई तिकत नहीं हर बार वही स्टेप है सेम टू सेम लिखेंगे लेट एक्सिस कर तो 0 डिजिट लेगे यहां दो डिजिट रिपीट कर दो ही बार देखना आपके लिए अच्छा है तो 0.5353 लिख दिए बहुत अच्छा इसको एक्क्विशन वण मालने ने ज्यान दो लिख देंगे सिंस टू डिजिट इस डिप्टिंग सो मल्टिप्लाइब बोस साइड है था दो होगा हंडे से मल्टिप्लाइब करेंगे जानतो अब एक्स को हंडेट से मल्टिप्लाइब करेंगे तो क्या जाएगा हंडेड एक्स आ जाएगा ठिक और इसको जो है 0.53 को हंडेट से मल्टिप्लाइब करोगे तो आपको पता है जो हंडे से मल्टिप्लाइब कर अब लोग यह 53 क्यों में लाया तो देखो उपर अच्छे देखो उपर में चार डेसिमल लिखा था पॉइंट के बाद नीचे मगर यह 53 बाहर आगया तो मुझे इक्वल इक्वल करने के लिए बराबर बराबर करने के लिए लिख लिए और यह तो हम लोग करी सकते हैं कि 53 मेरा क्या कर रहा है रिपीट कर रहा है समझ रहे बात को मैं समझा चुका हूं चलिए आगे देखो अब क्या करने लेने का अब हंडेट एक्स में से एक्स को सब्स्टैक करने का तो 99 एक्स आ जाएगा आप देखो 5353 डेसिमल क बचेगा 53 53 जिरो गया 53 और यह बच जाएगा 53 एक्स को आप इधर ही रखो 99 को नीचे भेज़ दो यह आप आंसर हो गया तो चलिए फटा-फट आगे सॉल्ब करते हैं आगे कोशन है 2.93 को उपर बार ओके ध्यान दो माल नेंगे एक्स इसको दो बार लिख देने का कि दो इसका मतलब कि रिपीट हो रहा है वन माल लेने का दो रिपीट कर रहा है तो हम लोग लिख देंगे सिंस टूरेज़ डेसिमल प्लिशी रिपिनिंग और रेकरिंग मतलब एक ही चीज़ होता है सो भी मल्टिप्लाइब बोथ साइड बाई हंट ओके तो यहां पता है अगर ह आग पॉाइंट नैठीट लिखा और अपने माझा सबैक है यहां पर निचे लाना होगा तकि मेरा डेसिवल केंसिल हो जाए तो रेज़ कर रहा है समझगे बात को साइगए इस साइट इस सीचिवाइब गए इस साइट करो को है और सबस्टेक्वां निकराइग लेकिन समझने वाली बात क्या है कि यहां पर यह 3 का टेबल में दोनों आ रहा है तो दोनों को पर नीचे 3 से दिवाइट कर देंगे काट देंगे सिंप्लिफाय कर देंगे और नीचे 33 बार रिक टेबल माता है तो 97 एक्चुली में आपके बुक में अंसर दिया रहेगा तो आपको गन्फ्यूज नहीं करने का अगर आप इतना पर भी छोड़ोगे आपका अंसर सही है लेकिन हां टीचर पर डिपेंड करता हूँ आपको माक्स खाटेंगे या नहीं खाटेंगे एक छोटा साइस टेप के लिए तो चलिए आगे चलते हैं फॉर्ट नमर कोशन की हो सेम तूसेम कोशन है वह दो देश्मल रिपीट कर रहा है तो यसी लिख लेने का फिर आक्सिस कर दिवन वान लिख देने का सिस्टू डेसिमल इस प्लेस इस रिप्टिंग सो भी मुल्टिप्लाइब बोज साइड ऑफ एक्वेशन वाइंडरेट क्योंकि दो देश्मल प्रिपीट कर रहा है तो यहां पर जान मुझके दो अलग से लिख लिया हूं क्योंकि मेरा यहां पर जैड सी बा चाहिए था और मेरा एक्शुलिंग फॉरेट बचा भी था लेकिन फॉरेट एक फॉरेट हम अपने मन से लिखें ताकि इसके पास चार है डेसिमल के बाद और मेरे पास भी चार होगा तब ही तो मैं सब्स्ट्राइक कर पाऊंगा ठीक समझ रहा है बात को यहां पर भी सो यह नहीं भूल जाना है कि यहां पर सो अन सो अन मत लिखना अगर टीचर चाहिए इस पर माक्स काट सकते हैं इसको एक्वेशन और एक्वेशन टूमाल लेना सो अन सो करने के बाद मतलब कि रिपीट कर रहा है मेरा बात को समझो ठीक ना उन सब्स्ट्राइक टींग वन फ् हो गया इसमें से उपर को सब्सक्राइक कर देंगे 830 आ जाएगा अभी 99 को स्टाइड बेज देंगे तो वन तुछ नहीं कुछ नहीं है 0.235 को पर बार लगा हुआ है मतलब लोग लिखेंगे लेट आक्सिस कर तो 0.235 और यह रिपीट कर रहा है तो इसमें बस यह एक अलागे इसमें थी डिजित कर रहा है तो मैं पहली बता आचको एक करें तो टैंसर मुल्टिप्ला करते हैं का दो करें तो तो यहां लिख देंगे 0.235 235 दो ही बार दिखने है फिर सोवां सोवां लिख अक्रण अब धेइंड दो ऊपर नीचे हंडर एकश को हंडिप्लाइं करोंगे सवाइब थाउजं सी मॉल्टिप्लाइड और इसमें करना है तो यह आगे चला जाता कितना वाद है तीन आगे चला गया और 235 decimal के बाहर आगे तो बचेगा 235 इसे जखो 235 को डेसिमल के बाहर लाया आया ना तेकि 235 बचा अब समझने वाली बात क्या है कि यहां पे एक ही 235 बचा जो कि मैं अल्लेडी लिग चुका हूं तो एक्स्टा में 235 कहां से लाया बार बार दोस्तों बोलना देखो उपर में पास डेसिमल के बा सब्सक्राइब करने काफी दिक्कत आजाता है तो इसलिए हम लोग 235 लिख दिए एक अलग से ताके 66 उपर हो सकते और लिखना बहुत ही असान है आप खुझ से लिख सकते क्योंकि आपके पास कितना वार में लिखने का आपके पास यह चांस है लिख सकते हो ओके अब दोन जाएक लिख सब्सक्राइब लिख सकते हो आपके लिखने की सब्सक्राइब करने करने का दो बार इसको लिख देने का लिख्योंकि अब खं़ुक्राइब समझो बात को लिखेंगे सिस्टुटेशिमल प्लेसे रिप्टिंग सुभी मल्टिप्लाइब बोच साइड ऑफ एक्वेशन वन बाइंड़ ओके मज़रों बात बात को समझो अब देखो में डेसिंबल यहां पाँजाएगा तो मेरा आंशर की आएगा अब यही बात मैं सब्जाने जारा हुँ बहुँ"- शरा सो सब्जाने जीरो पबाद बहुत ही दिक्कत आता क्योंकि इसके बाद तो रिपीट है और रिपीटी जगो कभी भी रिपीटिंग संख्या को सब्च्राइक करने बहुत दिक्कत आता है इसलिए उपर नीचे एक जैसा कर लो ताकि अचा असानी सब्च्राइक कर पाँ तो यहां पर 32 अपने मन से लिग तो 66 हो जाएगा अब देखो गें मैं कैसे करना है तो मन में भी आप से चाख कर सकते है अब यह जैसा यह उसमें से जी लो जाएगा तो अंसर आपका क्या जाएगा यहां पर 0.32 आ जाएगा है ना समझें ना बात को पाउच करके आप देख सकते हो चिस अब 99 एक्स यही रहने तो 99 को धर बेच दो 0.32 भाई 99 अब देखो पॉइंट में है डेसिमल फॉर्म में है अभी तक में डेसिमल फॉर्म नहीं हटाए तो आपका काम क्या है अब देख रहा है ना जाए जल्दी-जल्दी करने के चाहिं थोड़ा प्रब्लम आ रहा होगा डॉनट वाटिट आएगा इसका मैं गैरेंटी लेता हूं आगे चलते हैं जालने बूस्ते हैं चली फटा फट बना लेते हैं एकसिस्कलर नहीं करना 3232 मिक्स करते हैं दो 1.3 है 23 को आप लिख रहे हो दो बार लिखे 2323 समझे लिए इन बाद को सब्सुरार चल रहा है इसको 100 से मल्लिप्लाय करेंगे आपको पता है यह डेसिमल आगे आजाएगा दो बार 132 बहार आ जाएगा और बच जाएगा 323 जहीं बचे राशी देख लो 132 बहार आ गया ध्यान तो अच्छे समझा रहा है 323 यहां देखो यहां 323 इसको मत देखो यह कुछ नहीं है जो गोल किया हो ना नीचे में यह कुछ नहीं है तो 323 है अब बोलोगे यह 23 क्यूं लिखे यह वाला जो 323 है यह क्यूं लिखे तो मैं देखा क्या कि मेरा 23 रिपीट कर रहा है ना और मुझे दोनों पहला है उसमें गौर से देखाता हूं अच्छे देखो इरेज करने के बाद में बताता हूं ठीक ध्यांदों फाइला यह दूसरे में भी फाइफ लाना है तो 123 तो मैंने पास था ही पहले से 3 तक 23 में अपने से लाया ताकि की इक्वल उक्वल हो जाए सब्स्थाइक करने हो जाए तो यह सब्सक्राइक कर लोगे 32 32 33 23 है सब 0 हो ठीक 12 ब मेरerson एंट यह स्क्राइब लिए अखेच स्क्राइब तीन 2.31 178 178 दो बार लिखने का फिर डॉट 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 मतला रिपीट हो रहा है बार खटाने के बात तो लिखेंगे सिस्टी डेसिमल प्लेसिस रिप्टिंग सो भी मल्टिप्लाई एक्कोईशन वन बाई थाउजन समझो बात को तो थाउजन समेटिप्लाई करने का इसको करोगे एक्स को थाउजन समेटिप्लाई करोगे तो पॉइंट आपका यहां पर आ जाएगा 317 बाहर आ जाएगा 317 बाहर आ गया .817 ओके 8 .818 देखो यहां पर जितना अम एंडरलाइन करा उसको गौर से देखो तो 8178 बच जाएगा जब यह देखो यहां पर जाएगा यहां दिखाने वाला हूं कि यहां पर में तीन और चार साथ दिजित था तो 178 तो मेंने पास लिखना फिर है क्योंकि रिपीट कर रहा है इसलिए मैं लिग डाला ओके फिर डॉट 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 कर लोगे असानी से अब आपको करना क्या है यह इक्वेशन हुआ है उसको टू से सब्स्ट्रैक करने का तो थाउजंड में एक्स गया 999 एक्स और 317.8 178 178 को सब्स्ट्रैक करेंगे इसमें तो थाउजंड में एक्स गया 317 है अब देखो कि क्या दोनों में एक जैसा 8178 178 यहां पे 3 है एट नहीं है लेकिन इसके बार मैं देख रहा हूं यहां से पहला तो पहला नहीं मिला लेकिन यहां सो 178178 मिल गया यहां पर जेखो 178178 मतलब यह मिल रहा है यह मिल रहा है तो चुछ एक जैसा मिल जाए ना दुनवे एक्वेशन्स में वो तो पहले ही हटा दो गइव कर दो यह कोका अब करो और और इसको तो कर दिया होगा है इस्ट यहाँ पर ढूरोग्त होगा कैसे दिखेंगे 999 को नीचे बेजेंगे यहां पर देखो मैं 0 यहां हटा दिया डॉंट बड़ी ओके अभी भी डेसिमल हटा होगे एक पर है यहां नीचे पड़ेगा नीचे दे दिया अभी डिविजिवल फाइप से उपर नीचे दोनों तो 635 टाइम सब्सक्राइब आता है नीचे 1098 के टेबल में आता है ताइमस में आता है यह आपका अंसर आगे चलते हैं नाइन नमर कोशन बहुत तीजिए तो यहीं करना है एक्सेस कर तो 32.123 के कोशन दिया है 35 को पर बार जो बार इसको दो बार दिक लेने का 3535 और डॉट सब्सक्राइब लिखा क्योंकि मुझे ऊपर में कितना एच्छे नीचे भी छे लाना होगा रिपीटिंग में हमेशा बराबर बराबर लाना रहता है इसलिए अपने मंस में लिख सकता हूं लिख दी उसमें कोई बरा लॉजिक तो है नी बहुत बच्छे तो कन्फ्यूज नहीं करते हैं उसको जोद मिलता हो लिखते जाते हैं यह गलत है आपको सब्सक्राइब को अब 100x में एक्स गया ना इन ना इन इन एक्स हो जाएगा और तो इसके पास है लेकिन इसके पास उन में वान टू है तो आपको करना क्या है करना क्या है अब बात को 3535 पीछे का चार गूरा दो तो यह 35 में 12 गया ना 35 में 12 गया तो 23 आगी अब 3212 में 32 गया तो 3180 आ गया एक्स 99 एक्स आ गया 99 उदर चल जाएगा ठिक और यहां से डेसिमल में हटा दिया दो पे था दो हटा यह नीचे दो जीरो पाड़ा और वही देखो के वही में अंसर यहां आप लिग दिया और साफ साफ लेकिन अब बहुत बच्चे आप में सब भी भी कन्फ्यूज कर रहे होगा मैं कर आँ वीडियो पाउच करो और समझो फिर भी दिक्कत आया कोमेंट करो अगर समझ आ रहा है तो ला 4.407 को प्रबार 77 रिपीट कर रहा है तो लिख लेना दो तीन बार लिख लो एक ही है तो तीन बार लिख लो अच्छा सिंस वन इजिटी रिप्टिंग सो भी मल्टिप्ला है एक्वेशन बार लिखोगे न तो आपको पते हैं देखो कि उपर भी 77777 है नीचे भी 7777 पॉइंट के बाद 07 इसके पास है लेकिन इसमें कराद पॉइंट के बाद 40 फिर जाकर 3.7 यह बोलेगा मेरे पास भी तो 37 है तो एक काम करते हैं जितना कैंसील हो पाए उतना उडाते हैं यह 3.7 है और 0.43 है तो आप अभी तो पता है ने सबस्टेक्ट तो पड़े ही हो ग चैंसील हो गया वह गया वह कैंसील हो गया 4.07 के सबस्टेक्ट कर लोगे कितना 0.40 यहां पर जोखो यहां पर 0.40 कर लोगे ना सबस्टेक्ट करने ताता ही होगा कर दिए और यहां पर कर लोगे तो आप करोगे ता आएगा क्या एगा 3.67 आ जाएगा और आप करना क्या है 9 को इधर इधर वेज लेना है 3.67 by 9 डो डेसिंबल है तो नीचे दो 0 विंद करता हूं समझ जरूर आया होगा चली फोर्त नमर कोश्टन इजी है इसको आप फ्रेक्शन में लिखना है अभी क्या है अभी तो फ्रेक्शन है नहीं कैसा डेसिंबल है नं टर्मीनेटिंग मतलब इसका डेमेंटर जीरो नहीं आने वाला और रिपीट कर रहा है तो क्या करना है दो कोश्टन एक तो 2.36 एक 0.23 तो देखो इसमें जाला कुछ है नहीं जो पहले कि यह वही है 2.36 को एक कोश्टन माल लो इसको दूसरा कोश्टन माल लो तो देखो कैसे बनाएंगे लेट एक से इसको टो 2.36 उपरबार और य इसको टो 0.23 उपरबार और एक से इसको टो 2.36 उपरबार ठीक पहले एक सका स्वाल कर लेते हैं वी है पहले एक सको माल लिया और भी है अम लोग क्या करेंगे तब इतना साहरा 10-10 कोश्टन बनाएं अब तो दिकत नहीं होना चा है 0.3636 मैं इतना स्पीड इसलिए बता रहा कि अभी मैं 10-10 कोश्टन करवा चुका हूं और इतना में तो क्या बोलते हैं अगर आप लूजर भी हो फिर भी आपो समझाना चाहिए इसमें कोई दौर आए नहीं है के 3636-3636 0 हो गया सुट्राइक करने पर 236 में टू गया 234 आगे आप तो मन में भी कर सकते हो ज्यांतों अंडेट एक्स में एक्स गया 99 एक्स हो गया तो एक्स 99 को इदर लेक्या और नीचे में 234 बार लिख देने का सब्सक्राइब हो जाएगा और यहां पर अपने मन से 23 में लिखूंगा क्योंकि मुझे भी चार लाना है उपर भी चार है तो 2323 कैंसिल हो गया सब और 23 में 0 गया 23 आजाएगा प्रवाइब प्रवाइब लिखना है इसलिए इतना मैं आपके लिए स्क्रीम पर नहीं कर सकता है फिर उमीद करता मुझे मेरा पहला प्रियोरिटी आपको समझाना है समझा ही जाओगा वाइच कर टो 1.27 उपरबार है एक फॉर आक्स कर दो 0.38 भी है बहुत बच्चे को तो आता है लिखने नहीं आता है इसलिए मैं बार बार लिख भी रहा हूं ताकि आपको सब्सक्राइब फूल आट फूल मार्क आपाए और आप अच्छे स्कूर कर पाए और अच्छे स्कूर कर पाए सब्सक्राइब करना है और यहां पर करोगे देशिमल आ जाएगा 38.38 अब देखो यह चार है यहां भी चार है दो में एक्स टा लिखा क्यों पताई होगा इतना बार बता चुका हूं ताकि इकोल इकोल हो जाए सब्सक्राइब करना है यहां तो मालते थे लेकिन अब 3-4 इसले मालने कि दो-दो सब्सक्राइब कर रहा था तो यह डेसिमल दो आ गया गया तो 27 बाहर आ गया 27 बच गया और एक बार अपने मंसे लिखने ना क्योंकि चार-चार बढ़ाबर हो जाए इसको फोर माल लो अब क्या करो नीचे वाला में समय सा उपर अलग घटाना रहता है यह बात आपको पता चली गया हो अच्छे से तो यह गया गया यहां पर और आप देखोगे अगर आपको समझ आया तो आप यही बलते हूं thank you for watching like subscribe and share to your friend and classmate have a nice day bye bye